सुप्रभात विद्यार्थियों, आज हम चार चाँद चांदना पाठ पाँच अमृता प्रीतम द्वारा लिखित इस पाठ का आगे का भाग पढ़ेंगे। उसके पहले हम देखते हैं आज का सुविचार। हार और जीत हमारी सोच पर निर्भर है। मान लिया तो हार और ठान लिया तो जीत। इसका अर्थ यह है कि हार और जीत दोनों मालूम है आपको, एक दूसरे के विरुद्धार्थी शब्द है। अगर हमने सोच लिया तो हम हार गए और हमने सोच लिया तो हम जीत गए। उसके लिए सिर्फ़ सोचने से ज़्यादा ज़रूरी है उससे कर दिखाना, क्योंकि हार कई बार हमें कई चीज़ों में मिलती है, कई कार्यों में मिलती है, पर इसका मतलब यह नहीं है कि हमें उस हार से हारना है। उस हार पर हमें जीत की मोहर लगाना है और इसीलिए हमें हारना नहीं है, क्योंकि कहा गया है अगर हार मान लिया तो वो हार है और ठान लिया कि इस हार पर हमें मार देना है, मात देना है, उसे हराना है, तो हम उस दिन ज़रूर जीत जाएँगे। अब हम पाठ आगे बढ़ते हैं। उसके पहले हम देखेंगे कि पिछले भाग में हमने कुछ साक्षात्कार में हमने यह देखा कि अमृता प्रीतम जी शोभा सिंह से प्रश्न करती है। तो पहले उन्होंने कर्म की व्याख्या क्या है यह पूछा है उन्हें। फिर उन्होंने कहा कि आपने चित्रकला का माध्यम कैसे चुना, उस पर भी उन्होंने बहुत शांत इससे, बहुत अच्छे इससे उदाहरण देते हुए अपने जीवन की एक ऐसी घटना बताई जब वह आठ दस बरस के करीब थे, तब उन्होंने एक परछत्ती को अपना घर बना लिया था और उसमें सब दो हंडियों में चंपा के पौधे लगा दिए थे और वह उनकी कल्प काल्पनिक कल्पना थी और उस कल्पना के आधार पर उन्होंने चित्रकला को आरंभ किया था। फिर उन्होंने प्रश्न किया अमृता प्रीतम जी ने कि आप औरत को औरत के तौर पर महत्व नहीं देते, केवल माँ के तौर पर महत्व देते हैं। यानी वे हर किसी औरत को माँ कहते हैं, माँ का दर्जा देते हैं। तब उन्होंने बहुत अच्छे से इसका उत्तर दिया कि जिस प्रकार से लेखिका का महत्व, यानी अमृता प्रीतम जी से कहा कि आपका महत्व आपके लेखन से है, लेखिका होने से है, मेरा महत्व मेरे चित्रकार होने से है, उसी प्रकार से एक औरत का महत्व उसके औरत होने से है। फिर उन्होंने प्रश्न किया कि कलाकार का कर्म समूची, समूची यानी पूर्ण दुनिया के होने से कोई फर्क डाल सकता है, अंतर डाल सकता है। तब उन्होंने उसका उत्तर बहुत अच्छा दिया। यहाँ से हम आगे का भाग भी पढ़ेंगे कि शोभा सिंह जी कहते हैं, मैं एक सच्चे कलाकार का कर्म एक छोटी सी जलती हुई मोमबत्ती समझता हूँ। यानी एक कलाकार का कर्म कार्य एक जलती हुई मोमबत्ती के स्वरूप में बताया है उन्होंने कि जिस प्रकार से मोमबत्ती जलती है तो वह बहुत उजाला तो नहीं देती, पर अपने इर्द गिर्द यानी अपने आस पास तो वह उजाला देती है। दो चार हाथ धरती को जरूर चांदना दे सकती, चांदना यानी उजाला, प्रकाश, चांदनी।
यही दो दो चार चार हाथ का चांदना पूरी सभ्यता को प्रभावित कर सकता है। अमृता प्रीतम जी कहते हैं, हमारी धरती का यथार्थ बहुत भयानक है। क्या आप कभी वह यथार्थ चित्रित करना चाहोगे? फिर से उन्होंने एक प्रश्न किया है कि हमारी धरती का यथार्थ यथार्थ यानी सच्चाई, यह बहुत ही भयानक है। क्या आप इसको चित्रित करना चाहोगे? तब उस पर शोभा सिंह जी कहते हैं, नहीं, वह यथार्थ जगह जगह पर सड़कों की पटरियों पर भी चित्रित हुआ है। भयानक गरीबी और अंतहीन दुखों का इतिहास है। उसे मैं दोबारा कागज़ पर क्यों चित्रित करूँ? ज़िंदगी की खूबसूरती और ज़िंदगी की अच्छाई जो दिनों दिन लोप होती जा रही है। करू के बाद जो चिन्ह आया है वह क्या है? प्रश्नवाचक चिन्ह। लोप होना, छुपते जाना। वे कह रहे हैं, ये तो सब हमारे आसपास ही है तो मैं उसे क्यों चित्रित करूँ? मैं उसे कागज़ पर चित्रित करना चाहता हूँ ताकि वह मिटते मिटते कभी हमारी कल्पना से भी न मिट जाए। विलियम ब्लैक की एक पंक्ति में है कि सुंदर ईश्वर को गुलाब का एक फूल बनाने में पचास हज़ार बरस लगे थे। अगर हम स्वयं को बड़ा कर ले तो कुछ दुनिया में खोता जा रहा है, वह किसी हद तक खो जाने से बच जाएगा। अगर हम स्वयं को बड़ा कर ले तो दुनिया में जो बहुत कुछ खो रहा है, खत्म हो रहा है, समाप्त हो रहा है, वह कुछ कम हो जाएगा। गुरुओं के चित्र भी मैं इसीलिए बनाता हूँ क्योंकि उनके स्वयं महान थे। मैं इसलिए कहते हुए कि गुरु के चित्र इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा वो गुरु के चित्र बनाते हैं क्योंकि वह स्वयं में खुद में महान व्यक्ति थे। कभी कोई गुरु के हाथ से या किसी महान व्यक्तित्व के हाथ से अमृत छक लेता था, वह सचमुच एक को, एक शक्ति को धारण कर लेता है। तो वह कहते हैं कि एक महान व्यक्तित्व के हाथ में अमृत छक लेता है। अमृत छक लेना यानी अमृत को छकना सिख धर्म की एक विधि है, जिसके बाद धर्म के जो सिद्धांतों का पालन करना आवश्यक होता है। तो उसी प्रकार उसे अमृत छकना कहते हैं। फिर से मैं कह रही हूँ, यह एक सिख धर्म की एक विधि है कि जिसके बाद धर्म के सिद्धांतों का पालन करना बहुत ही आवश्यक होता है। तो वे कहते हैं कि वह अमृत छक लेता था, वह सचमुच एक शक्ति को धारण कर लेता था। यह केवल एक भोले इंसान का विश्वास नहीं था जो उसे शक्ति देता था, यह उस व्यक्तित्व का प्रभाव था जिसके हाथ से वह शक्ति ग्रहण करता था। कलाकार का कर्म भी एक व्यक्तित्व बनाना है, तभी कला में उसका प्रभाव आ सकता है। कला जब कला के लिए होती है तब उसका कोई प्रभाव नहीं होता, अर्थात कला यह कला के लिए होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखो, कला के बारे में पूछा गया है, बताया गया है, हमें जानकारी दी है। तो यहाँ पे कला से संबंधित आपको स्वयं आ सकता है कि कलाकार की कला क्या होती है, अर्थात यदि मैं चित्रकार होता तो। रचनात्मक शक्ति का महत्व इस विषय पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। कला जीवन में क्या महत्व रखती है, इस पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। ऐसे कई प्रकार के आपको यहाँ स्वयंमत अभिव्यक्ति आ सकती है। इसके पहले भी हमने सत्यम शिवम सुंदरम, इस पर भी आपको स्वयंमत अभिव्यक्ति आ सकती है कि इस विधान को आपके मतानुसार स्पष्ट कीजिए। पठनीय में दिया है, कला अभिव्यक्ति का माध्यम है, अंतर्जाल की सहायता से इसकी जानकारी इकट्ठा कीजिए। अब कला यह अभिव्यक्ति का माध्यम है, सब में अलग अलग कलाएँ छिपी हुई होती है। कोई चित्रकार होता है, कोई लेखनी करना चाहता है, किसी को पढ़ना अच्छा लगता है, कोई नृत्य करना अच्छा जानता है, किसी को पढ़ाना अच्छा लगता है। तो ये हर किसी की अपनी अपनी कलाएँ हैं और वह हमारी अभिव्यक्ति हमें अभिव्यक्त करने का माध्यम बनती है। तो इसके ऊपर भी आप अपने विचार लिख सकती हो। ये सब प्रश्न मैं आपको पीडीएफ में गृह कार्य के इसमें दूँगी, आपको उसके उत्तर लिखना है और आप फिर हमें व्हाट्सएप के माध्यम से भी आप मुझे उसे भेज सकते हो। ठीक है, तो अब हम आगे पढ़ेंगे। अमृता प्रीतम। सो कलाकार की शक्ति उसके चिंतन में है और चिंतन के अमल में। इसमें आप दर्शक का कर्म क्या समझते हैं? अर्थात वह यहाँ पे पूछ रही है उसे, यथार्थ का अर्थ क्या है? सत्य, वास्तविकता। चिंतन यानी मनन, सोच विचार करना। तो वह कहती है कि कलाकार की शक्ति उसके चिंतन में, उसके सोच विचार में है और चिंतन के अमल में, और चिंतन करना यानी अमल करना। और इसके आप दर्शक का कर्म क्या समझते हैं? इसमें दर्शक का कर्म क्या है, ये क्या समझते हैं आप, इसके बारे में यहाँ पर फिर से उसने, उन्होंने प्रश्न किया है शोभा सिंह जी से। कई दर्शक ऐसे भी थे, दर्शक है ना देखने वाला, जो बगल में लगे हुए चित्र को देखने के लिए पूरी तरह गर्दन भी नहीं घुमाते या सरसरी नजर से सब चित्रों को देखकर पूछेंगे बस, और तस्वीरें नहीं है। पर कलाकार का कर्म किसी हद तक दर्शक को वह आंख देना भी है जिससे वह देख समझ सके। अब कई बार होते हैं ना, कई दर्शक होते हैं, कई लोग समझने वाले होते हैं जो उसे समझते हैं और तो बहुत बारीकी से चित्र को देखते हैं, समझते हैं कि क्या वर्णन किया है वहाँ चित्रकार ने। पर कई लोग होते हैं कि एक सरसरी नजर डालते हैं, एक हल्की सी नजर डालते हैं और कुछ उन्हें नया होना होता है, कुछ और अच्छा होना होता है, तो वो उसके बारे में और अधिक प्रश्न करते हैं। तो यहाँ पर यही कह रहे हैं शोभा सिंह जी कि कई लोग ऐसे होते हैं कि जो सिर्फ देखते हैं और कई लोग होते हैं कि जो उसकी बारीकी को देखते हैं। पर कलाकार का, चित्रकार का यहाँ पे काम क्या है कि वह ऐसे चित्र को बनाए कि हर किसी की नजर उसके चित्र पर अटकी रहे।
कुछ दिन हुए एक अमीर सी औरत आई, बड़े आदर से चित्रों को देखती रही, बैठी रही, फिर बोली, आपने मुझे प्रसाद नहीं दिया? मैंने पूछा, आपने इतनी देर इस पहाड़ी हवा में सांस ली, फिर क्या यह सुख प्रसाद नहीं है? क्या प्रसाद सिर्फ़ बूंदी होता है? यही सोच और सूझ होती है जिसे कलाकार को अपने दर्शक को देना होता है। तो देखो कितनी अच्छी यहाँ पर बात कही है उन्होंने कि जो भी हम कार्य करते हैं, यहाँ तो उन्होंने अपने चित्रकार के माध्यम से बताया है, पर एक उसके पीछे उन्होंने बहुत अच्छा उद्देश्य, बहुत अच्छा ज्ञान हम सभी के लिए छोड़ा है कि एक कार्य क्या है कि जब हम कोई अपना कार्य करते हैं तो सिर्फ़ वह कार्य किया है या पूरा करना है, यह उद्देश्य नहीं रखना है। उसके अंदर छिपे हुए भाव को व्यक्त हो उस प्रकार का वह कार्य हमें करके छोड़ना है ताकि आगे वाले को उसका फल प्राप्त हो। तो यहाँ पे उन्होंने यही बताया, सूझ यानी समझ, अपनी सोच बूझ समझ से उन्होंने यहाँ पर यह चीज हमें।